हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। कुछ Important Updates जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। एग्जाम डेट्स के बारे में थोड़ी बातें करेंगे। आज 18 तारीख है, आज ssc को इसके बारे में डिसाइड करना था कि एग्जाम्स कब लिए जाएंगे, रिजल्ट्स कब डिक्लेयर किए जाएंगे। तो अभी तक ssc की वेबसाइट पे कोई भी इसके बारे में ऑफिशियल नोटिस नहीं आया, तो उसके बारे में नहीं, लेकिन कुछ और Important Updates हैं। जैसे कि अगर हम सीबीएसई की बात करें, क्लास टेंथ एंड क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम की डेट्स आ चुकी हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप देखोगे दिल्ली में काफ़ी ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस हैं, लेकिन जो सीबीएसई एग्जाम है दिल्ली में आराम से कंडक्ट कराए जाएंगे और जुलाई में स्टार्ट होने वाले हैं आपके एग्जाम्स। ठीक, तो यहाँ पे हमें एक चीज़ समझ आ रही है कि कहीं ना कहीं हमें आदत डालनी होगी कोरोना वायरस के साथ जीने की, और प्रिकॉशनरी मेजर्स जितने भी हैं सबको अडॉप्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे डेट्स आ रही है, मतलब एग्जाम्स दोबारा चालू हो गए हैं। जेईई मेंस की डेट भी पहले आ गई थी, ठीक है, अब सीबीएसई की डेट्स भी आ रही हैं, तो काफ़ी अच्छे चांसेस हैं कि आपके ssc Exams भी जल्द ही कंडक्ट कराए जाएंगे, जो रुके हुए हैं, जो डिले हुए हुए हैं। और रेलवे, आरआरबी, एनटीपीसी का वेंडर जैसे ही डिसाइड हो जाएगा उसके बाद उसके एग्जाम्स भी होंगे। लेकिन कितना टाइम लगेगा अभी कहा नहीं जा सकता। ssc के ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस आने का हम सभी लोग वेट कर रहे हैं। बाकी आप देखोगे यहाँ पे जो सीबीएसई ने डेट्स दी हैं उसके साथ कुछ मेजर्स भी बताए हैं जो आपको फॉलो करने हैं, जैसे कि सैनिटाइजर लेके जाना है सेंटर्स पे और उससे रिलेटेड कि चेहरे को कवर कर रखना है। ये सारी कुछ चीज़ें हैं जिस तरीके से हम एग्जाम तो दें लेकिन वायरस से इफेक्ट ना हो पाए। तो ssc में भी कुछ इस तरह के मेजर्स दिए जाएंगे और हो सकता है आपके एग्जाम दोबारा से होने स्टार्ट हो जाएं। उसके बाद अगर हम बात करें, अभी आजकल काफ़ी लोग खाली हैं और वो अपनी कलाकारी किसी और चीज़ों में निकाल रहे हैं और फेक नोटिस खुद बना रहे हैं ssc की तरफ से, अपने आप को ssc मान के। तो ये एक नोटिस वायरल हो रहा था, मेरे पास आया काफ़ी लोगों का, तो मैं बता देता हूँ ये बिल्कुल फेक है। अभी ssc वेबसाइट पे ऑफिशियल कोई नोटिस नहीं आया है, जब आएगा उसके बाद ही चीज़ें क्लियर होंगी, तो इसे फेक मान के ही चलो, ये असली नोटिस नहीं है। कुछ स्पेशल क्लासेस के बारे में बताना है। मेरी कुछ स्पेशल क्लासेस unacademy पे आने वाली हैं जिसमें हम कैलकुलेशन की ट्रिक्स सीखेंगे, जो जो इंपॉर्टेंट, कैसे कम टाइम में मल्टीप्लाई, डिवाइड या फिर क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं। उसकी डेली क्लास होगी आपके 12 से 1 बजे और ये बिल्कुल फ्री क्लास है, आपको इसके लिए कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। होगा क्या, क्लास के अंदर पहले मैं आपको ट्रिक समझाऊंगा, ठीक है, और फिर उसके साथ साथ प्रैक्टिस भी कर लेंगे। होता क्या है, हम ट्रिक्स तो सीख लेते हैं यूट्यूब पे वीडियो से, लेकिन हम प्रैक्टिस नहीं करते, हमें समझ नहीं आता किस तरह से प्रैक्टिस करनी है और आलस आता है और फिर हम उन चीज़ों को इंप्लीमेंट नहीं कर पाते एग्जाम में। ठीक है, तो कोशिश ये करेंगे हम पहले ट्रिक भी सीखें और उसके साथ प्रैक्टिस भी साथ के साथ ही कर लें। क्लास के अंदर लाइव क्लास होगी तो आप अपने आंसर दोगे तो वो मुझे दिखता भी रहेगा और आपको कहीं दिक्कत आ रही होगी तो वो भी मैं बता पाऊंगा कि इसे इस तरीके से सही कर लो। तो ये सभी लोग अटेंड कर सकते हैं, सभी लोगों को जरूर करनी चाहिए। ये सारी की सारी फ्री क्लासेस हैं। बाकी मेरी बहुत सारी स्पेशल क्लासेस ऑलरेडी आ रखी हैं जो कि रिकॉर्डेड फॉर्म में है, जैसे यूट्यूब पे वीडियो होती हैं, ये सारी वीडियो स्पेशल क्लासेस भी आप देख सकते हो। ठीक है, इनकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, इसके लिए भी आपको कुछ भी पे नहीं करना। unacademy पे चैंपियनशिप चल रही है जिसमें 10 फ्री मॉक्स हैं, ये मॉक्स दे सकते हो और इनका एनालिसिस टॉप एजुकेटर्स के द्वारा कराया जाता है। जो मॉक के अंदर टॉप 20 रैंकर्स होते हैं उन्हें एक साल का फ्री सब्सक्रिप्शन भी दिया जाता है। ठीक है, ये तो एग्जाम से रिलेटेड बातें हो गई। बाकी मुझे एमटीएस एग्जाम से रिलेटेड भी कुछ बातें बतानी है। एमटीएस 2019 टीयर 1 एग्जाम हो चुका है, टीयर 2 एग्जाम हो चुका है, टीयर 2 का रिजल्ट अवेटिंग है, लेकिन वैकेंसीज के बारे में काफ़ी अपडेट्स आ चुके हैं उससे रिलेटेड। जो ssc ने वैकेंसीज निकाली थी एमटीएस एग्जाम की, वो आपकी लगभग 7099 वैकेंसीज थी।
लेकिन आरटीआई के थ्रू पता चला है कि वैकेंसी 2000 से लगभग बढ़ चुकी हैं, 9000 से ऊपर आपकी वैकेंसीज हो चुकी हैं। तो मैं सारी चीज़ें आपको एक बार बता देता हूँ। ठीक, आप देखोगे जैसे नॉर्दर्न रीजन की बात करें तो 2190 वैकेंसीज थी पहले, लेकिन जब आरटीआई लगाई गई तो ये पता चला कि 3576 वैकेंसीज हो गई हैं। ये मैंने फरवरी में लगाई थी और रिसेंट आरटीआई से ये पता चला कि ये थोड़ी और बढ़ गई हैं और वैकेंसीज हमारी अब और भी ज़्यादा दिल्ली रीजन में हो चुकी हैं। सारी एक बार कंबाइंड में आपको दिखा दूंगा। अगर हम बात करें यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे आप डिपार्टमेंट वाइज भी देख सकते हो किस डिपार्टमेंट में कितनी कितनी वैकेंसीज हैं और किस जोन में कितनी कितनी वैकेंसीज हैं। इसकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर डलवा दूंगा, आप टेलीग्राम चैनल से इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अच्छा, अगर हम बात करें यहाँ पे दिल्ली स्टेट की, यहाँ पे ये वैकेंसीज हैं, किस किस डिपार्टमेंट में कितनी कितनी वैकेंसीज हैं, तो दिल्ली स्टेट में आपकी वैकेंसीज काफ़ी इंक्रीज हो चुकी हैं। सदर्न रीजन की बात करें, पहले आपकी 314 वैकेंसीज थी, सदर्न रीजन की भी बढ़ के कितनी हो गई हैं, आठ सौ सैंतीस पहले फरवरी में जो आरटीआई लगाई थी उसके अकॉर्डिंग थी, लेकिन अभी जो रिसेंटली मैंने कल परसों आरटीआई लगाई थी उसमें 848 हो चुकी है, मतलब थोड़ी और बढ़ गई है 11 वैकेंसीज। और यहाँ पे आपको डिपार्टमेंट वाइज भी वैकेंसी दिख जाएंगी, किस स्टेट में कितनी है और किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज हैं। इसकी पीडीएफ भी आपके लिए टेलीग्राम चैनल पर डलवा दी जाएगी। अगर हम बात करें ईस्टर्न रीजन की, तो ईस्टर्न रीजन की पहले 957 वैकेंसीज थी, ठीक है, ये थोड़ी कम हो गई और अब ये कितनी हो गई आपके पास 907 वैकेंसीज हैं। और ये फरवरी की आरटीआई अभी जो रिसेंट लगाई है उसका रिप्लाई मुझे नहीं मिला। वेस्टर्न रीजन में फरवरी में आरटीआई लगाई थी, पहले आपके नोटिस के अकॉर्डिंग इतनी वैकेंसीज थी, लेकिन वो बढ़ के कितनी हो गई थी, थोड़ी सी बढ़ गई थी, सत्रह सौ छियासी वैकेंसीज हो गई थी। तो अगर हम टोटल वैकेंसीज की बात करें, अच्छा एनडब्ल्यूआर रीजन की बात करें, एनडब्ल्यूआर रीजन में भी सत्तावन वैकेंसीज आपकी इंक्रीज हो चुकी हैं। पहले की बात करेंगे, पहले आपकी काफ़ी कम वैकेंसीज थी, अब 26 और 11, ठीक है, दो वैकेंसीज आपकी 18 से 27 के एज ग्रुप में बढ़ी हैं और 55 वैकेंसीज 18 से 25 एज ग्रुप में बढ़ी हैं। और इसकी भी स्टेट वाइज ब्रेकअप की आरटीआई मेरे पास आ गई है, इसका भी आपको लिंक टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। साथ ही साथ इन आरटीआई की कुछ आरटीआई मैंने लगाई है, कुछ आरटीआई में मुझे बाकी लोगों ने भी हेल्प करी है। एक आरटीआई का रिप्लाई मुझे सत्यम कुमार ने दिया था, तो very very thank you to Satyam कि उन्होंने ये मुझे भेजा, जिससे कि मैं आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन कन्वे कर पा रहा हूँ। अगर हम ओवरऑल बात करें तो इन पांच रीजन्स की मैंने आपको आरटीआई दिखाई, इन पांच रीजन्स के अंदर पहले इतनी वैकेंसीज थी और अब इतनी हो गई हैं, तो टोटल आपकी वैकेंसी जो इंक्रीज हुई है 1973 से हुई है। और टोटल वैकेंसीज की बात करूं आपकी 9072 वैकेंसीज हो गई हैं। ये एमटीएस 2019 की हम बात कर रहे हैं। एमटीएस 2019 का मतलब जो पेपर हो चुका है, जिसका टीयर 2 का रिजल्ट अभी अवेटिंग है, अभी एक या दो दिन में ssc जल्द ही बताएगा कि उसका रिजल्ट कब डिक्लेयर किया जाएगा। उम्मीद करते हैं कि उसमें आपको यूएफएम ना मिले और सभी लोग जिन्होंने अच्छा किया है टीयर 1 में वो टीयर 2 में एक अच्छी जॉब ले पाएँ।
तो ये सारी चीज़ें थी जो मुझे आप लोगों से डिस्कस करनी थी। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रही हो। जो हमने आरटीआई लगा के आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करी है उससे आपको फ़ायदा मिला हो और एक पिक्चर क्लियर हुई होगी आपको कि एमटीएस 2019 में आपके सिलेक्शन के चांसेस कितने हैं, बढ़े हैं या कम हुए हैं। ठीक है, तो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस कर ही रहे हैं। टीयर टू के रिजल्ट के आने के बाद हम कट ऑफ का दोबारा एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि किस नंबर अगर आप कितना स्कोर कर रहे हो कि आपका सिलेक्शन हो जाए, तो उसके बारे में सारी चीज़ों में हम डिटेल में बात करेंगे। तब तक के लिए मैं आपसे यहीं अलविदा लेना चाहूँगा। बाकी आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, आप unacademy प्लस ज्वाइन कर सकते हो। unacademy प्लस में कुछ फ़ायदे आपको मिलेंगे यहाँ पे, जैसे कि एक ही प्लान के अंदर आपको सभी SSC Exams के लिए पूरे पूरे कोर्सेज मिल जाएंगे, तो आपको अलग से कुछ पे नहीं करना। सभी लेवल्स के लिए तैयारी की कराई जाएगी, लेवल वन, लेवल टू या टीयर वन, टीयर टू जो हम कहते हैं, चाहे वो cgl एग्जाम हो, चाहे वो एमटीएस एग्जाम हो, चाहे वो सीपीओ एग्जाम हो, ssc के सभी एग्जाम्स के लिए एक ही प्रोमो कोड आपको यूज करना है, that is RBE10, और आप सभी के सभी कोर्स में एनरोल कर सकते हो और अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हो। सो that's it guys, अभी आपसे यहीं बता लेता हूँ। आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।